नमस्कार, मैं वैद्य प्रवीण कुमार मिश्रा और जैसे कि आप जानते हैं CCIM यानी कि Central Council of Indian Medicine ने एक नई एडवाइजरी रिलीज़ की है और इस एडवाइजरी के अंदर कहा है कि आयुर्वेदिक डॉक्टर भी Surgery कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि बेसिकली कितने प्रोसीजर है जिसे लीगलाइज किया है, किस चीज़ को स्पेसिफाई किया है, किस चीज़ को स्पेसिफाई नहीं किया है और किस चीज़ को एक्सक्लूड किया है और इसमें क्या और इम्प्रोवाइज़ होने की ज़रूरत है। जैसे कि आपको बता दें कि CCIM यानी कि Central Council of Indian Medicine ने एक 20 पेज का एडवाइजरी रिलीज़ किया है और ये जो एडवाइजरी है ये आयुर्वेदिक के ईएनटी और Surgery इस दो डिपार्टमेंट के लिए है, यानी कि वो जो shalya और shalakya इस जो सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं और या पास आउट है उनके लिए। इस एडवाइजरी को रिलीज़ करने के बाद एक 58 प्रोसीजर्स है जो उन्होंने अलाउड किया है कि आयुर्वेदिक डॉक्टर इस चीज़ के ऊपर Surgery कर सकते हैं। सबसे पहली बात, इस एडवाइजरी को लाना ज़रूरी क्यों है? अगर हम स्टेटमेंट देखें वैद्य जयंत देव पुजारी जी का, जो फ़िलहाल हमारे CCIM के चेयरमैन हैं, उनका ये कहना है कि ये जो 58 सर्जिकल प्रोसेस है ये पहले भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स के अंदर होते आ रहे हैं पिछले 20 सालों से। इस एडवाइजरी के द्वारा बस इसी को लीगलाइज करने की कोशिश की है, यानी कि इस एडवाइजरी से ये एक सेट हो जाएगा या एक क्लियर हो जाए कि आयुर्वेदिक डॉक्टर किस Surgery को कर सकते हैं और किस Surgery को वो कर नहीं सकते हैं। अगर वो 58 प्रोसेस के बारे में बात करें या प्रोसीजर के बारे में बात करें जो आ, हमें अलॉट किया गया है आयुर्वेदिक फैकल्टी के अंदर, वो अभी तक क्लियर नहीं है क्योंकि कहीं मेंशन नहीं है ओपनली कि वो है क्या, बट उसमें जो हमें समझा है वो ये है कि 39 जो प्रोसेस है वो Surgery के लिए लीगलाइज किया है कि वो Surgery प्रोसेस कर सकते हैं और 19 कुछ ऐसे प्रोसेस Surgery प्रोसेस है जो ईएनटी डिपार्टमेंट कर सकती है। दोनों मिला के ये 58 प्रोसेस होते हैं। अब इस अगर हम ये 20 पेज गैजेट्स के बारे में अगर देखेंगे तो इसके अंदर कुछ ऐसे प्रोसेस है जो हमें पता चला है कि आयुर्वेदिक सर्जन जो है कर सकते हैं, जैसे कि amputation of gangrene, cataract surgery, squint surgery, functional endoscopic surgery. और ये जो चीज़ें जो मैं नाम ले रहा हूँ इस ये ये कुछ ऐसे प्रोसेस है जिसको लेके आईएमए थोड़ा नाराज़ है कि अब इसमें इस नोटिफिकेशन को लाना क्यों बहुत ही ज़रूरी है। इस नोटिफिकेशन को लाना इसलिए ज़रूरी क्योंकि इसमें मुझे लगता है जो ऑल इन ऑल एक बेनिफिट है जो बहुत ही अच्छा है वो है इंडिपेंडेंसी ऑफ आयुर्वेदिक डॉक्टर।
इस नोटिफिकेशन आने के पहले अभी तक जो होता था वो इस तरह से कि किसी भी प्रोसीजर को कैरी आउट करने के लिए, भले वो Surgery हो या ईएनटी हो, अगर कोई थोड़ा मेजर Surgery होता था तो भले वो आयुर्वेदिक डॉक्टर या आयुर्वेदिक सर्जन कितना भी स्किलफुल हो, there should be always be presence of a one specialised modern doctor. So उनका प्रेजेंस होना बहुत ही ज़रूरी है। वो इस चीज़ के अंदर निकाल दिया है, यानी कि अब अगर जो डिग्री होल्डर है आयुर्वेदिक डॉक्टर, अगर वो चाहे तो ये प्रोसेस को अकेला कैरी आउट कर सकता है विदाउट और with present of MBBS doctor. दूसरी बात यह है कि इस प्रोसेस के अंदर, यानी कि इस नोटिफिकेशन के अंदर कोई भी स्त्री प्रसूति को लेके किसी भी प्रोसेस को क्लियर नहीं किया, यानी कि जो गायनेक और ऑप्स है उससे रिलेटेड जो भी Surgery है वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है, यानी कि वो ऑथराइज अभी भी नहीं है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है जिसको लेके चीज़ें पूछा कर रहे हैं कि क्या ये सब कैरी आउट कर सकते हैं, तो फिर जैसे मैंने पहले बताया कि ये जो स्पेसिफिकली गाइडलाइन है इसके अंदर क्लियर कर कहा है कि जो ईएनटी Ayurveda है और जो Surgery Ayurveda है, दो डिपार्टमेंट, ये दोनों के लिए ही ये स्पेशलाइज नोटिफिकेशन निकाला है। और कौन इसे जो बाकी डिग्री होल्डर वो कर सकते हैं कि नहीं, इसे लेके अभी भी कोई नई एडवाइजरी नहीं है और इसे करने के लिए क्या करना होगा ये भी अभी तक कुछ चीज़ क्लियर नहीं किया है। अब जो आईएमए की तरफ से जो सेंटेंस है कि आयुर्वेदिक डॉक्टर को मॉडर्न टर्मिनोलॉजी नहीं यूज़ करना चाहिए और इस नोटिफिकेशन के अंदर जो भी सर्जिकल प्रोसेस दिया हुआ है वो टर्मिनोलॉजी नहीं यूज़ करना चाहिए। अब बात ये इसको लेके CCIM ने ऑलरेडी उनको आंसर दिया है कि ये जो टर्मिनोलॉजी है ये किसी एक डिपार्टमेंट या एक किसी बॉडी का ऑथराइज नहीं है। ये जितने मॉडर्न टर्मिनोलॉजी है ये खाली AYUSH नहीं बल्कि हर नॉन मेडिकल फील्ड के अंदर भी यूज़ होता है, ताकि किसी भी चीज़ को इम्प्रोवाइज़ कर सके, किसी भी चीज़ को कम्युनिकेट कर सके। और इसलिए इस चीज़ को उन्होंने खारिज कर दिया है कि आप टर्मिनोलॉजी को यूज़ नहीं कर सकते, बशर्ते टर्मिनोलॉजी यूज़ कर सकते हैं और उसको रीड भी कर सकते हैं। उसके बाद जो दूसरे एलिगेशन है वो ये लगाया गया कि CCIM जो है Ayurveda और मॉडर्न को मिक्स करने की कोशिश कर रही है। जो हमने पहले बताया कि CCIM का ये बयान था कि इस नोटिफिकेशन या गैजेट्स लाने के बाद एक चीज़ ये है कि एक बाउंड्री सेट हो जा रही है, एक डिफ्रेंशिएशन सेट हो जा रहा है कि आयुर्वेदिक डॉक्टर कौन किस प्रोसेस को कर सकता है, किस प्रोसेस को कर नहीं सकता है और इंडिपेंडेंस कर सकता है। अब भले इस एडवाइजरी के अंदर कुछ चीज़ लिखी हो, कुछ दिन पहले ही रिलीज़ किया है, अब इसके अंदर क्या होगा, क्या आने वाले दिनों में इसको लेके बहस होगी, क्या चीज़ें चेंजेस होगी, क्या और इसमें स्पेसिफिकेशन आएगा, ये देखने की बात है। अगर आपने इस एडवाइजरी को पढ़ा है और आपको ऐसा लगता है कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना है या आपका कुछ अपना पर्सनल मत है, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं और आप ये बता सकते हैं कि ये गैजेट्स आने से कितना बेनिफिट हो सकता है और ये नोटिफिकेशन आने के बाद कितना जो चीज़ है Ayurveda फैकल्टी के अंदर, खास करके Surgery के अंदर इम्प्रोवाइज़ हो सकता है या इम्प्रोवाइज़ नहीं हो सकता। नमस्ते।